इस वीडियो में हम देखने वाला है Transformer high voltage test के बारे में। इसको hi pot test भी बोलता है, ठीक है। हाई पॉट मतलब हाई पोटेंशियल टेस्ट। इसका कनेक्शन कैसे करना वो एक एनिमेशन थ्रू आपको दिखाता हूँ, तभी आपको समझ में आएगा। उसके बाद प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, ठीक है। ये जो आर वाई का जो एस टी बुश है, ये सारा कॉमन करके एक वायर निकालना, ठीक है। वो वायर को मैं एस टी Transformer के साथ कनेक्ट करेंगे, जिसमें हम वोल्टेज फीड करेंगे उसमें कनेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद सेकेंडरी बुश को सारा कॉमन करके एक अर्थिंग में कनेक्ट करना है, ठीक है। अभी प्रैक्टिकल में आपको बताता हूँ। ये एस टी Transformer है, ये जो लाल वाला है, इधर से हम वोल्टेज देंगे आपको, अपना जो टेस्टिंग होगा तो Transformer उसमें देना है, ठीक है। एस टी बुश है, तीनों जो आर वाई बी, इसको कॉमन करना है तार से, कॉपर वायर से स्टार्ट करके फिर एक वायर निकाल निकालना है, ठीक है। उसके बाद जो सेकेंडरी बुशिंग है, ये सारा कॉमन करके शॉर्ट करके इसको अर्थिंग में कनेक्ट करना है, ठीक है। क्योंकि आपको प्राइमरी में वोल्टेज देंगे ना, इंडक्शन से कुछ ऑन नहीं होना है, इसलिए इसको अर्थिंग कर दिया है, ठीक है। इसको शॉर्ट करके अर्थिंग कर दिया यहाँ पे, ओके। तो उसका बाद अंदर में सीटी रहेगा, डब्ल्यू टी आई का सीटी, वाइंडिंग टेम्परेचर देखने के लिए एक सीट लगा रहता है, वो सीटी का जो कनेक्शन ये दिख रहा है वीडियो में, ये सीट अंदर में लगा रहता है, उसका कनेक्शन है, वो टर्मिनेशन से खोल देना, खोल के शॉर्ट करना, तार से शॉर्ट करके उसको भी अर्थिंग करना, यहाँ साइड पे अर्थिंग किया हुआ देखेगा, अर्थिंग करके रखना, ठीक है। इतने करना है वोल्टेज देने के पहले। करने के बाद अभी चलो हम प्रैक्टिकल इसको वोल्टेज दे के चेक करेंगे। अभी इसको मेन ऑन कर दिया, ये जो टेस्टिंग इंस्ट्रूमेंट है उसका सप्लाई दिया है। अभी इसको वोल्टेज हम धीरे धीरे राइज करेंगे। एक्चुअली सेवेंटी के वी, ये थर्टी थ्री के वी का Transformer है, थर्टी थ्री के वी इसका एस टी वोल्टेज है रेटिंग। हमने सेवेंटी के वी दे के इसको चेक करेंगे। आपको जो राइट साइड में दिख रहा है वो किलो वोल्ट है और लेफ्ट साइड में दिखेगा मीटर में लीकेज करंट है, मिली एम्पियर में दिखेगा। अभी ये 4.7, 4.9, 5.3 राइज होते जा रहा है, 6.3 के वी। ये जो दिख रहा है ये milli ampere 0.14 ampere, actually ampere मतलब मिली मतलब sixteen milli ampere, okay, 22 milli ampere. यहाँ पे टेन के ही हो गया और twenty six milli ampere. Actually ampere में हो मीटर है, इसलिए पॉइंट जीरो थ्री वन दिख रहा है। Sixty seven, sixty eight, seventy K V दे दिया। अभी टाइमर स्टार्ट कर दिया, ठीक है। वन मिनट हम स्टैंड करके देखना पड़ेगा। वन मिनट तक वो स्टैंड कर लिया तो एक्चुअली ये टेस्ट किस लिए करता है, इंसुलेशन के लिए, ठीक है। इंसुलेशन इतना वोल्ट है वो इंसुलेशन स्टैंड कर रहा है क्या नहीं। अगर इंसुलेशन ब्रेक हो गया तो ट्रिप मार देगा। सेवेंटी के भी दिया हुआ है, टाइमिंग चल रहा है।
One eighty four one ninety three milli ampere दिख रहा है। हो गया, वन मिनट हो गया। सो वोल्टेज डाउन कर दिया, ठीक है। सो वन मिनट का वो सेवेंटी के वी विस्टन कर लिया। वन नाइन्टी थ्री मिली एम्पियर वो लीकेज करंट दिख रहा है, ठीक है। पूरा वोल्टेज डाउन कर दिया, डाउन करके मेन पूरा बंद कर। ये टेस्ट रिपोर्ट का कॉपी है। इसमें देखिए एच सेट में seventy point one K V one minute के लिए अपलोड किया है और L V one, L V two, L V three, L V four और टैंक सारा अर्थ किया हुआ, ठीक है। और leakage current one ninety three milli ampere. Actually ये चार आउटपुट का एल वी आउटपुट का Transformer है, फर्नेस Transformer, ओके। और यहाँ पे L V one, L V one side में हम थ्री के we apply करेंगे फॉर वन मिनट के लिए। जैसे एच वी में किया वैसे एल वी में देना पड़ेगा। बाकी सारा जो वोल्टेज देना उसके अलावा जो बाकी है वो सारा अर्थिंग करना पड़ेगा, ठीक है। ये टेस्ट का भी देके समझ में आएगा आपको, ठीक है। Okay, thank you.